Hello everyone, welcome back to the channel. Corporate accounting में हम लोगों ने फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट किया था issue of shares, और इस चैप्टर में अभी तक हम लोगों ने issue of shares to public for arranging capital, यानी कैपिटल अरेंज करने के लिए हम लोगों ने पब्लिक को शेयर इशू करना सीख लिया है। हम लोगों ने प्रीमियम वाला और एट पार वाला क्वेश्चन कर लिया है। आज हम लोग स्टार्ट करेंगे इशू ऑफ शेयर। आज हम लोग सीखेंगे issue of share for consideration other than cash, यानी हम लोग अब पब्लिक को शेयर इशू नहीं करेंगे। जब हमारी कंपनी, हम लोग जब किसी एसेट्स को खरीदेंगे तो एसेट्स को परचेज करने के बदले में हम लोग पहले कैश या बैंक के थ्रू पेमेंट करते थे, और आज हम लोग उसको शेयर इशू कर देंगे, शेयर देकर पेमेंट करेंगे। कैसा ट्रीटमेंट, कैसे एंट्री करना है, आइए देखते हैं। आप हेडिंग डालेंगे मेरे साथ साथ, issue of shares for consideration other than cash. Consideration का मतलब होता है समथिंग इन रिटर्न, बदले में कुछ। यानी अगर हम लोग किसी से एसेट्स परचेज करते हैं तो बदले में हम लोग उसको कैश, बैंक या फिर शेयर इशू करके पेमेंट करेंगे, तो बदले में कुछ, कंसिडरेशन मतलब। खैर, तो इसके अंदर हम लोग को अब दो चीज़ पढ़ना है। एक, if, if any, if any assets are purchased, जब हम लोग कोई एसेट्स परचेज करेंगे, और दूसरा होता है जब when if any running business is purchased, जब हम लोग किसी एसेट्स को खरीदते हैं तो एंट्री, जनरल एंट्रीज क्या होगा, एंट्री करेंगे हम लोग एसेट्स। अगर आपने लैंड, बिल्डिंग, प्लांट या मशीन जो भी खरीदा, आप वो एसेट्स का नाम लिखेंगे। अभी मैं लिख रहा हूं assets account debit to vendor account. Narration आप लिख लेंगे, being assets purchased on credit. दूसरा एंट्री हम लोग तो करते हैं, जब हम लोग शेयर इशू करके इसका पेमेंट करेंगे, वेंडर का अगर नाम क्वेश्चन में गिवन हो एक्स लिमिटेड, वाई लिमिटेड, तो आप वही लिखेंगे, vendor account debit to share capital account. अगर इक्विटी शेयर है तो इक्विटी शेयर लिखेंगे, अगर प्रेफरेंस शेयर है तो आप प्रेफरेंस शेयर लिखेंगे। अब आगे शेयर हम लोग या तो एट पार वाला इशू करेंगे या फिर प्रीमियम वाला। एट पार वाला इशू करेंगे तो यही एंट्री, या फिर और when shares are issued at premium, जब प्रीमियम में शेयर इशू करेंगे तो क्या एंट्री करेंगे जी? प्रीमियम वाले के लिए vendor account debit to share capital account और टू सिक्योरिटीज प्रीमियम अकाउंट। प्रीमियम वाले केस में जब हम लोग शेयर इशू करेंगे तो इसके लिए एक note, when shares are issued at premium always calculate always calculate the always calculate the number of shares. Number of shares के लिए amount payable to vendor, vendor को जो अमाउंट पे करना है divided by value of one share including premium. एक शेयर का वैल्यू प्रीमियम के साथ हम लोग को डिवाइड करना है, तो ये आ जाएगा नंबर ऑफ शेयर। तो ये एक तरीका हो गया। दूसरे तरफ हम लोग देखते हैं जब हम लोग कोई रनिंग बिजनेस परचेज करते हैं तो क्या एंट्री होगा। रनिंग बिजनेस भी परचेज करते हैं कि हाँ जी हमारी कंपनी बहुत बड़ी हो गई है, दूसरे कंपनी को हम लोग खरीद सकते हैं। तो आइए, जब हम लोग बिजनेस खरीदेंगे तो बिजनेस में क्या होते हैं, एसेट्स होते हैं, लाइबिलिटीज़ होते हैं। तो एसेट्स और लाइबिलिटीज़ को हम लोग परचेज कर लेंगे। जितने भी एसेट्स हैं सबको हम लोग बारी बारी करके लिख लेंगे। फिलहाल मैं लिख लेता हूँ assets account debit, assets account debit और टू लाइबिलिटीज अकाउंट।
जितने भी एसेट्स हम लोग परचेज करेंगे सबको हम लोग उस परचेजिंग वैल्यू पर लिख लेंगे, सारे एसेट्स अकाउंट डेबिट और टू लायबिलिटीज अकाउंट, और फिर हम लोग लिखेंगे टू वेंडर अकाउंट या फिर न्यू कंपनी अकाउंट, तो टू वेंडर अकाउंट हम लोग लिख लेंगे। इसमें अब दो बात है, देखिएगा, अगर हम लोगों ने कंपनी के टेन लाख, दस लाख का हम लोगों ने एसेट्स खरीद लिया है और अगर हम लोगों ने कंपनी का दो लाख रुपए का अगर लाइबिलिटीज़ खरीद लिया है तो हम लोग को वेंडर को कितना पेमेंट करना है, आठ लाख रुपए अगर हम लोग पेमेंट कर देंगे बात बन जाएगी, है कि नहीं। दस लाख का एसेट्स ले लिया है, दो लाख का लाइबिलिटी ले लिया है, तो हम लोग आठ लाख पेमेंट कर देंगे तो बात बन जाएगी। तो हमारा परचेज Consideration हो जाएगा आठ लाख। किसी किसी क्वेश्चन में परचेज Consideration अगर गिवन ना हो तो परचेज Consideration हम लोग को कैलकुलेट करना पड़ सकता है। ऐसे केसेस में क्या एंट्री करते हैं जी देख लो, मतलब कैसे कैलकुलेट करेंगे। परचेज Consideration इक्वल टू आठ एसेट्स टेकन ओवर, और इसमें से हम लोग माइनस कर देंगे लेस लायबिलिटीज टेकन ओवर। जितने का एसेट्स लिया है माइनस जितने का लायबिलिटीज लिया है, इस वैल्यू को माइनस करने के बाद जो आएगा इसको हम लोग बोलते हैं, मान लिया दस लाख रुपए का हम लोगों ने एसेट्स लिया, दो लाख रुपए का लायबिलिटीज लिया, तो आठ लाख रुपया जो है हमारा हो जाएगा पीसी यानी परचेज Consideration. लेकिन अगर हम लोग इसको नेटवर्थ भी बोलते हैं, नेटवर्थ आजकल ये वर्ड बड़ा प्रचलन में है, बड़ा रिलेवेंट वर्ड हो गया ये तो। नेटवर्थ इक्वल टू क्या होता है जी, assets minus liabilities. Net worth इसी को हम लोग बोलते हैं नेट एसेट्स। नेट एसेट्स बोल दें या नेटवर्थ बोल दें, एक ही बात है। खैर, तो अगर हम लोगों ने, हम लोगों का पीसी अगर आठ लाख फिलहाल देखो अगर यहाँ हो रहा है, लेकिन अगर हम लोगों ने ज़्यादा पे कर दिया है ना जी, अगर हम लोगों ने नाइन लाख, नौ लाख रुपया अगर हम लोगों ने पेमेंट किया तो क्या हो रहा है जी, क्रेडिट साइड में आप देखो, आप अगर आठ लाख रुपया में अगर कंपनी खरीदी जा सकती है तो अगर आप हम लोग, अगर हम लोग नौ लाख रुपए का अगर पेमेंट करते हैं, एक लाख अगर ज़्यादा पे कर रहे हैं, इसका मतलब उस कंपनी का मार्केट में गुडविल है, मार्केट में उसका रेपुटेशन अच्छा है, ग्रोइंग कंपनी है, बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमा के देने वाली है, क्यों ना ऐसे कंपनी को खरीदा जाए। तो इसको हम लोग बोलते हैं गुडविल। तो ऐसे केसेस में ये आप क्या करेंगे, goodwill, goodwill account debit one lakh, balancing figure, balance आ जाएगा ये आपका, है ना। दूसरा तरीका है क्रेडिट साइड का टोटल और दूसरी तरफ है डेबिट साइड का टोटल। अगर डेबिट का टोटल ज़्यादा है तो बैलेंस क्रेडिट में आएगा, उसको बोलेंगे हम लोग कैपिटल रिजर्व। और capital reserve. Balance अगर क्रेडिट में आता है, है ना, बैलेंस इन क्रेडिट, अगर क्रेडिट में बैलेंस आता है तो हम लोग लिखेंगे क्रेडिट, अ, कैपिटल रिजर्व, डेबिट में बैलेंस आया तो हम लोग लिखेंगे गुडविल अकाउंट डेबिट। आप दोनों को कैलकुलेट कर लेना आपस में, आपको समझ में आ जाएगा। तो एक तो हो गया, अगर हम लोग बिजनेस परचेज करेंगे तो क्या एंट्री होगा, तो पहला एंट्री तो होगा assets account debit to liabilities account to vendor account, balance इधर आया गुडविल या कैपिटल रिजर्व। अब हम लोग ये ड्यू एंट्री हुआ असेट्स परचेज मतलब बिजनेस परचेज करने का। फिर इसके लिए हम लोग दूसरा एंट्री करेंगे, अ, जब हम लोग शेयर इशू कर देते हैं कंपनी को तब, तो ऐसे केसेस में फिर हम लोग करेंगे वेंडर अकाउंट डेबिट या फिर न्यू कंपनी अकाउंट डेबिट और टू शेयर कैपिटल अकाउंट, ये एंट्री करना है। Being the amount of purchase consideration paid to the company by issuing shares, या तो एट पार में या तो प्रीमियम में। प्रीमियम वाले के लिए वैल्यू ऑफ वन शेयर पहले जैसा ही कैलकुलेट करना है जो हम लोगों ने इधर देखा था। चलो जी, इसके बाद, इसके बाद अब हम लोग का एक और चीज है, दो चीज हो गया हमारा, issue, issue of shares to promoters. देखो जी, अब हम लोग एंट्री करेंगे issue of shares to promoters. Promoters कौन होते हैं? प्रमोटर्स में वो लोग हैं, संस्थापक वो लोग हैं जिसने हमारे कंपनी का एस्टैब्लिशमेंट, कंपनी की स्थापना करने में जिन लोगों ने हम लोगों को मदद किया है उसको बोलते हैं प्रमोटर्स। प्रमोटर्स को हम लोग बदले में कुछ देना चाहते हैं तो अब क्या करें, तो प्रमोटर्स को हम लोग कुछ शेयर इशू कर देंगे, बदले में कैश उनसे हम लोग नहीं लेंगे, पैसा वगैरह हम लोग को नहीं मिलने वाला है, कुछ बदले में हम लोग उसको फ्री में शेयर इशू कर देंगे। जो शेयर हम लोग अपने प्रमोटर्स को इशू करते हैं उसको हम लोग बोलते हैं, उसके लिए एंट्री क्या होगा जी, उसके लिए क्या एंट्री करेंगे, देखो इसके लिए आप एंट्री करेंगे incorporation cost account debit to equity share है तो इक्विटी या preference to share capital account. कुछ लोग इनकॉर्पोरेशन, इनकॉर्पोरेशन कॉस्ट के बदले में फॉर्मेशन एक्सपेंसेस भी लिखते हैं, तो आप याद रखना incorporation cost equal to incorporation cost या फॉर्मेशन एक्सपेंसेस या फॉर्मेशन कॉस्ट एक ही चीज है।
एक ही चीज है। तो मैंने लिखा है incorporation, incorporation cost account debit to share capital account, ये हो जाएगा टू, नहीं sorry sorry to promoters, incorporation cost account debit to promoters account, और फिर या तो आप वो वाला डायरेक्ट कर सकते हैं और या फिर ये ऐसा एंट्री कर लेना आप, promoters account debit to share capital account. तो ये हो गया। इतना करने के बाद तीन तरह का हम लोगों ने तीन केस देख लिया है। चौथे केस में हो सकता है when shares are issued to underwriters. Underwriters वो लोग हैं जो हमारे कंपनी के शेयर्स को सेल करने में कंपनी को मदद करते हैं, तो इनको भी हम लोग एज ए कमीशन कुछ शेयर इशू कर देते हैं, बदले में पैसा नहीं देते हैं, कुछ शेयर इशू कर देते हैं। इसके लिए क्या एंट्री होगा जी? Underwriting commission account debit to underwriters account, underwriting commission account debit to underwriters account. और जब इनको हम लोग शेयर इशू करेंगे तो ये तो हम लोगों ने ड्यू एंट्री किया, जब शेयर इशू करेंगे तो underwriters account debit to share capital account, equity share हो या प्रेफरेंस शेयर हो, जो भी हो हम लोग नाम के साथ लगा लेंगे। तो ये हो गया। तो ये चार तरह का हम लोग आज नया जो हम लोगों ने सीखा है, जब हम लोग को शेयर इशू करने के बदले में हम लोग को कैश नहीं मिलेगा, हम लोग शेयर इशू करेंगे किसी दूसरे चीज़ के लिए, यानी जब हम लोग एसेट्स परचेज करेंगे या दूसरा कुछ भी करेंगे तब उसके लिए। चलो जी, अब हम लोग कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जो अभी हम लोगों ने सीखा है। आइए चलो जी, आज का पहला प्रश्न ये रहा आपके सामने। अंजनी पुत्र कंपनी Anjani Putra company limited issued 5000 share, इसने 5000 शेयर इशू किया है दस दस रुपये वाला। इसने 5000 शेयर इशू किया है दस दस रुपये वाला each to promoters for services and, uh, issued 4000 shares of rupees 10 each for underwriters, underwriting for commission in consideration for their underwriting services. ठीक है, तो पहले तो 5000 शेयर हम लोगों ने इशू किया है प्रोमोटर्स को, इसके लिए हम लोग एंट्री कर लें। प्रोमोटर्स को जो हम लोग शेयर इशू करेंगे उसके लिए हम लोग एंट्री करेंगे incorporation cost account debit to to promoters account और फिर promoters account debit to share capital account. 5000 share issue किया गया है दस दस रुपये वाला, यानी 50,000 रुपया का शेयर इशू किया गया है। नरेशन आप लिखेंगे, बिना नरेशन का कोई भी जनरल एंट्री पास नहीं करना है। Being 5000 shares of rupees 10 each issued to promoters for their promoting activities या फॉर फाउंडेशन वर्क, जो भी हो। एक तो ये हो गया। 4000 शेयर हम लोगों ने अंडरराइटर को पे किया है, दस दस रुपये वाला इशू किया है। इसके लिए underwriting commission account debit to underwriting commission account debit to underwriters account. 4000 share 10 रुपये वाला यानी 40,000 रुपये का शेयर इशू इन लोगों को करना है, तो फिलहाल 40,000 से ड्यू एंट्री, और जब शेयर इशू करेंगे तो underwriters account debit to share capital account चालीस हज़ार, चालीस हज़ार। तो एक तो ये हो गया। चलो जी फटाफट से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से। अच्छा, इधर वाला जो कॉन्सेप्ट हम लोगों ने सीखा इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो। अभी हम लोग और दो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे।
चलो जी, इकट्ठे आ जा रहा है सारा कुछ। चलो इकट्ठे सारा स्क्रीनशॉट ले लो इसका। ये एक और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। एक्स लिमिटेड, एक्स लिमिटेड ने परचेज किया है तीन लाख अस्सी हज़ार रुपये का राम ट्रेडर से कुछ एसेट्स, यानी एक्स लिमिटेड ने तीन लाख अस्सी हज़ार रुपये का एसेट्स परचेज किया है और बदले में दस दस रुपये वाला शेयर इशू कर दिया है। दो कंडीशन है, एक जब ये दस रुपये वाला शेयर एट पार में इशू किए जाएं और दूसरा कंडीशन है जब ये दस रुपये वाले शेयर 25% प्रीमियम में इशू किए जाएं। दोनों कंडीशन में हम लोग को एंट्री क्या करना है, आइए देखते हैं। केस ए, इसमें क्या करना है जी, देखिए पहले तो जब एसेट्स परचेज करेंगे तो हम लोग एंट्री करेंगे assets account debit to Ram traders account. तीन लाख अस्सी हज़ार रुपये का हम लोगों ने एसेट्स परचेज किया है तो यही एंट्री होगा। इसके बाद जब हम लोग पेमेंट करेंगे, केस ए कहता है दस रुपये वाला शेयर एट पार में इशू करना है तो फिर Ram traders account debit to equity word use किया है तो आप भी यूज करेंगे, इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट तीन लाख अस्सी हज़ार रुपये का। जब शेयर एट पार में इशू किए जाते हैं तब आपको वैल्यू ऑफ शेयर यानी, अ, नंबर ऑफ शेयर आपको कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये आपका केस वन में आपका एंट्री सारा हो गया, दो ही एंट्री करना है, एक एसेट्स परचेज करने का, दूसरा शेयर इशू करने का। चलो जी, केस बी में क्या करेंगे, आ जाओ। केस बी, शेयर्स, जब शेयर हम लोग इशू करते हैं 25% प्रीमियम में, ऐसे केसेस में भी एसेट्स परचेज करने का तो हम लोग एंट्री वही करेंगे same, assets account debit to Ram traders account तीन लाख अस्सी हज़ार, और जब पेमेंट करेंगे तो Ram traders account debit to equity share capital account और to securities premium account. Premium वाले केस में हम लोग को value number of share calculate करना पड़ता है। नंबर ऑफ शेयर इशूड, देखो जी नंबर ऑफ शेयर के लिए अमाउंट पेबल टू वेंडर तीन लाख अस्सी हज़ार रुपया पे करना है और divide by value of one share including premium. तो एक शेयर तो भाई दस रुपये का है, प्लस दस रुपये का ट्वेंटी फाइव परसेंट ढाई रुपया यानी दो रुपया पचास पैसा। एक शेयर का वैल्यू होगा दो रुपया, अ, बारह रुपया पचास पैसा। तो बारह रुपया पचास पैसा से हम लोग डिवाइड कर देंगे और नंबर ऑफ शेयर्स हमारा आ जाएगा तीस हज़ार चार सौ। तीस हज़ार चार सौ शेयर हम लोग को इशू करना होगा। देखो जी सर ये अलग-अलग क्यों करना है, क्योंकि शेयर कैपिटल में हम लोगों को तीस हज़ार चार सौ शेयर इंटू दस रुपया और तीस हज़ार चार सौ शेयर पर ढाई रुपया करके प्रीमियम के अमाउंट को अलग करना होगा। तो तीन लाख अस्सी हज़ार से राम ट्रेडर्स को डेबिट और ये हो जाएगा, कैलकुलेट कर लेंगे तो इसको हो जाएगा तीन लाख चार हज़ार, ये तीन लाख चार हज़ार और ये सेवेंटी सिक्स थाउजेंड। चलो जी, तो ये भी हम लोगों ने कर लिया issue of share for purchasing assets. चलो जी फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लो एकदम। नेक्स्ट एक और क्वेश्चन करते हैं, आज का लास्ट क्वेश्चन। इसमें हम लोग बिजनेस परचेज करेंगे। इसमें दो क्वेश्चन हैं। नालिनी लिमिटेड ने परचेज किया है एक रनिंग बिजनेस को पाँच लाख रुपए में, चार लाख चालीस हज़ार जो है रुपये का जो है fully paid equity share issue किया गया है दस दस रुपये वाला, और जो रिमेनिंग अमाउंट है बाकी पैसे जो है वो बैंक ड्राफ्ट हम लोगों ने इशू कर दिया है। एसेट्स और लाइबिलिटीज जो है इस तरह से हैं, प्लांट एंड मशीन और वगैरह वगैरह सारा एसेट्स हम लोगों ने खरीदा है। चलो जी एंट्री डालते हैं फटाफट से। नालिनी लिमिटेड ने खरीदा है running business from a sum of rupees इतना पेबल टू इतना इतना इतना। किससे खरीदा है क्वेश्चन में गिवन नहीं है तो हम लोग लिखेंगे वेंडर। चलो जी जितने भी एसेट्स हम लोगों ने खरीदा है बारी बारी से सबको लिख लेंगे। प्लांट एंड मशीन ये है A, plant and machinery account debit एक लाख अस्सी हजार का, सन्ड्री डेटर्स अकाउंट डेबिट साठ हजार, स्टॉक डेबिट एक लाख रुपए का है, कैश कैश भी लिखेंगे सर? हाँ, अगर क्वेश्चन में गिवन है तो आप लिखेंगे, जितने भी एसेट्स आप लोगों ने परचेज किया सारे लिखेंगे। कैश हम लोगों ने लिया है चालीस हज़ार रुपये का। चलो जी, फिर क्रेडिटर्स है तो क्रेडिटर्स को तो हम लोग क्रेडिट करेंगे, टू क्रेडिटर्स अकाउंट चालीस हज़ार। चलो ये एक दो तीन चार पाँच एसेट्स है। अरे कौन सा छूट गया जी, लैंड एंड बिल्डिंग भी है एक आपका एक लाख अस्सी हज़ार का। चलो इसको भी कर लेते हैं। चलो जी, land and building account debit एक लाख अस्सी हज़ार का। चलो, और फिर हम लोग लिखेंगे to vendor, to vendor account. Question कहता है पाँच लाख रुपए में हम लोगों ने खरीदा है बिजनेस को, तो फिर पाँच लाख। चलो जी, इसके बाद इतना करने के बाद एसेट्स जो हम लोगों ने टेक ओवर किया है सारा डेबिट, लाइबिलिटी को जो हम लोगों ने टेक ओवर किया है उसको क्रेडिट करना है, और पीसी का जो अमाउंट है यानी परचेज कंसिडरेशन क्वेश्चन में गिवन है, टू वेंडर लिखना है या टू न्यू कंपनी, या अगर क्वेश्चन में नाम दिया हुआ है कंपनी का तो आप लिख देंगे एक्स लिमिटेड वाई लिमिटेड जो भी हो। यहाँ पीसी का अमाउंट डालेंगे। अब हम लोग कंपेयर करेंगे, जैसे क्रेडिट का टोटल है फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड, पाँच लाख चालीस, डेबिट का टोटल कितना हो रहा है, डेबिट का टोटल अगर करके देखें हम लोग तो ये हो रहा है पाँच लाख साठ हज़ार। डेबिट का टोटल पाँच लाख साठ हज़ार, ये पाँच लाख चालीस हज़ार, तो फिर क्रेडिट में ही बैलेंस आ रहा है आपका। चलो जी, क्रेडिट में बैलेंस आ रहा है, इस बैलेंस को हम लोग लिखेंगे to capital reserve account. Balance जो भी आएगा अगर क्रेडिट में आए तो फिर कैपिटल रिजर्व ट्वेंटी थाउजेंड का बैलेंस आ रहा है आपको। ये हो गया, ठीक है, बड़ा आसान है, इंटरेस्टिंग भी आपको समझ में भी आ रहा होगा। अब दूसरा करते हैं केस बी। रंजन लिमिटेड ने परचेज किया है एक रनिंग बिजनेस थर्टी लाख, तीस लाख रुपया में खरीदा है। अच्छा अच्छा अच्छा, सॉरी सॉरी, इसका पेमेंट करना होगा ना जी, अब इसका पेमेंट करना होगा।
पेमेंट कैसे करना है? क्वेश्चन कहता है चार लाख चालीस हज़ार रुपये का हम लोग शेयर इशू करेंगे और साठ हज़ार का हम लोग बैंक ड्राफ्ट देकर पेमेंट करेंगे। तो फिर वेंडर अकाउंट डेबिट पाँच लाख और टू शेयर कैपिटल अकाउंट चार लाख चालीस हज़ार रुपये का शेयर कैपिटल, साठ हज़ार रुपये का बैंक ड्राफ्ट देकर पेमेंट करेंगे तो टू बैंक अकाउंट। अब ये कंप्लीट है जी। चलो दूसरा इसमें कहता है कि रंजन लिमिटेड ने एक चला चलाया रनिंग बिजनेस यानी खरीदा है, तीस लाख में खरीदा है, चौबीस लाख रुपए का पेमेंट इक्विटी शेयर इशू करके दस दस रुपये वाला, और रिमेनिंग अमाउंट जो है बैंक ड्राफ्ट यानी छः लाख रुपए बैंक ड्राफ्ट देके पेमेंट करना है। आसेट लाइबिलिटी इस तरह के हैं। प्लांट एंड मशीनरी सात लाख रुपए का है, लैंड बिल्डिंग बारह लाख का, ये रहा स्टॉक, ये रहा क्रेडिटर्स, एंट्री करना है। चलो चलो जी, plant and machine, land and building, stock, plant and machine, land and building account debit, stock और टू क्रेडिटर्स अकाउंट। सात बारह नौ दो, सात बारह नौ और ये रहा आपका दो लाख रुपए का। ठीक है, आसेट्स हम सॉरी हम लोग बिजनेस को खरीद रहे हैं टू वेंडर अकाउंट। तीस लाख रुपया पीसी क्वेश्चन में गिवन है, तीस लाख रुपया में हम लोग बिजनेस को खरीद रहे हैं। क्रेडिट का टोटल है हमारा बत्तीस, थर्टी टू लाख, और डेबिट में टोटल हो रहा है आपका बारह और सात उन्नीस, उन्नीस और नौ अट्ठाईस, चार लाख का डिफरेंस है, चार लाख का डिफरेंस है। इसको हम लोग बोलेंगे डेबिट में आ रहा है बैलेंस। डेबिट में अगर बैलेंस आए तो फिर गुडविल, अभी हम लोगों ने सीखा है, गुडविल अकाउंट डेबिट, ये रहा आपका बैलेंस। ठीक है, अब करना है पेमेंट। चौबीस लाख का शेयर इशू करना है, Vendor account debit to equity share capital account और टू बैंक अकाउंट। वेंडर को 30 लाख रुपए का पेमेंट करना है, जिसमें से 24 लाख रुपए का हम लोगों ने शेयर इक्विटी शेयर इशू करके और 6 लाख रुपए का हम लोगों ने बैंक ड्राफ्ट इशू करके, बैंक ड्राफ्ट दे करके पेमेंट हम लोगों ने किया है। चलो जी, बड़ा इंटरेस्टिंग है, बड़ा ही इजी है, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। ठीक है, चलो जी, अब इसका स्क्रीनशॉट ले लो, पहले का आप ले चुके होंगे। तो आज हम लोगों ने issue of share for consideration other than cash, यानी कैश के लिए नहीं, दूसरे किसी चीज़ के लिए अगर शेयर इशू करना हो तो कैसे करते हैं, अगर परचेजिंग, अगर हम लोग रनिंग बिजनेस को परचेज करना हो तो एंट्री कैसे करते हैं, सब कुछ आज हम लोगों ने सीख लिया। तो आज इतना ही हम लोग करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय। आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, प्रसन्न रहें। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नए टॉपिक के साथ। Take care, bye.